Hello parents, very good evening. This video is for you, not for your kids. ये आपके लिए है वीडियो। Uh, ये जो T L M T L M है या एक मैथमेटिक्स टूल है which I have made for you, ये मैं आपको बता दूंगी कैसे बनाना है। And this is very very easy to make and only you need three things to make this. सिर्फ आपको तीन चीज़ें चाहिए जिससे ये आप आराम से बना सकते हो and it is very very helpful. अब अभी एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। मैं I wanted to make this video yesterday only but I could not. आज ही मुझे टाइम मिला ये बनाने के लिए, तो आप इसको देख लीजिए। मैं आपको समझा देती हूँ क्या-क्या सामान चाहिए इस टूल बनाने के लिए और ये कितना यूज़फुल है। Actually you need one cardboard. ये जो मैंने मैं इसके ऊपर बनाया कि ये पुराना कैलेंडर है, कैलेंडर का जो गद्दा है ना वही है, सॉरी वो है। एंड या तो आप कोई भी रजिस्टर, ऐसे कोई बच्चों के रजिस्टर है ना, उसका कवर पेज भी ले सकते हो। थोड़ा मोटा होना चाहिए बस, ये आगे पीछे दोनों साइड है। ये क्लासमेट की जो रजिस्टर है उसका कवर पेज है, ऐसे भी आप ले सकते हो। जैसे ऐसे है ना, मैंने इसको फाड़ दिया है। ये कवर पेज भी आप ले सकते हो, थोड़ा मोटा होना चाहिए। फिर आपको चाहिए एक वाइट पेज, वाइट शीट जो ए फोर साइज़ की शीट, ऐसे शीट चाहिए बस। सबसे पहले एक कार्डबोर्ड, फिर एक वाइट शीट ए फोर ई की शीट, और ऐसे एक ट्रांसपेरेंट शीट चाहिए, एक ट्रांसपेरेंट शीट, प्लास्टिक शीट। ये ट्रांसपेरेंट शीट आपकी जो असाइनमेंट बुकलेट है ना उसी की शीट है। ये आपके असाइनमेंट बुकलेट है, उसकी जो कवर पेज है ना वही है, उसी को ले सकते हो आप। अगर गंदा हो गया तो साफ़ कर देना कपड़े से या किसी थोड़ा सा किसी से साफ़ कर दो, फिर वही शीट को ले लेना, उतार दो, इधर से कट कर दो और ये शीट को आप ले लो। बस इस शीट को आप इसके ऊपर एक गद्दा है ना, वाइट शीट रखे, उसके ऊपर आप इस शीट को ऐसे रखेंगे बस। अब बनाना क्या है इसमें, अब मेरे पास एक देखिए एक मैथ्स का रिविशन का एडिशन एडिशन के ऊपर एक रिविशन बना के रखा है मैंने। ये शीट लिया, सपोज मैंने इधर लिया, देखो ये गद्दा ले लिया, गद्दे के ऊपर ये रख दिया मैंने, फिर इसके ऊपर ट्रांसपेरेंट शीट रख दी मैंने, ठीक है। अब ट्रांसपेरेंट शीट भी रख के दिखा दूंगी आपको। ये ट्रांसपेरेंट शीट को भी इसके ऊपर रख दिया मैंने, ठीक है। इधर इस एडिशन सम्स में मैंने क्या नहीं बनाया, नंबर्स लिखा नहीं है, बस ऐसे add T O T O ऐसे ऐड लिखे, टी ओ टी ओ ऐसे ही लिखा है, देखा ना आपने। तो अब आपने ट्रांसपेरेंट शीट को रखे और चारों तरफ सील कर दो, या तो स्टेपल कर दो या आप स्टील कर सील कर सकते हो। मैंने ये ब्राउन टेप से जैसे सील किया। फिर आप इसको यूज़ कैसे करेंगे वो भी मैं दिखा देती हूँ।
अब देखिए ये तो वो जो गद्दा है कार्डबोर्ड, उसके ऊपर जो शीट मैंने बनाया वो है, फिर उसके ऊपर ट्रांसपेरेंट शीट है। तो ये चारों तरफ सील कर दो या स्टेपल कर देना, तो फिर आपका टूल रेडी हो जाएगा। ये आप बना के रख दो, इसमें नंबर्स नहीं लिखना, सिर्फ ऐसे बेस बना के रख देना। अब आप यूज़ कैसे करेंगे, जब भी आपको अपने बच्चे को सम्स देना है, एडिशन सम्स करवाना है, तो आप यहाँ पे कोई भी नंबर लिख सकते हो। थर्टी सिक्स, मैं ब्लू पेन ले लेती हूँ, हाँ स्केच पेन है, स्केच पेन यूज़ करना। थर्टी सिक्स और ट्वेंटी सेवन, फिर इधर any number if you want you can write any number, that is your choice. जैसे आप टेस्ट देना चाहते हैं। Sixty eight, twenty nine, thirty four, thirty seven, like that. Okay, ये आप नंबर्स चेंज करके दे दो। जब बच्चा सम्स कर देगा, जैसे अभी बच्चे को स्केच पेन भी दे देना, टू रुपीज़ की एक स्केच पेन है वो दे देना। बाकी ये one, two plus three, five plus one, six, ऐसे बच्चा पूरा सॉल्व कर देगा। फिर आप टिक लगा दो, अगर टिक है तो टिक लगा दो। तो फिर क्या करना है, इसको रीयूज़ कैसे कर सकते हैं, कोई भी ऐसे डस्टर या कोई कपड़ा लेके इसको ऐसे पोंछ दो, तो देखो सारे निकल गए एक मिनट में, पूरा क्लीन हो गया। तो अब दोबारा आपको कभी टेस्ट देना है तो आप नंबर चेंज करके दे सकते हैं। तो आपको इधर बार-बार ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, एक ही बार में आप एक बार लिख दो, ये बेस बना के रख दो। ऐसे आप किसी भी शीट्स के ऊपर, जैसे कोई भी एडिशन, एडिशन सम्स, सम्स है या पैटर्न है, आप बहुत सारे टॉपिक्स के लिए ये यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी मैंने क्लॉक के लिए कैसे यूज़ किया, ये क्वेश्चन देखिए, ये गद्दा लिया मैंने, वही वो वाइट शीट रखे, उसमें ये बेस बना दिए, फोर क्लॉक्स बेस, और, अ, मैंने चारों तरफ वो ट्रांसपेरेंट शीट रखे, इसके ऊपर ट्रांसपेरेंट शीट है वो रखे, मैंने चारों तरफ सील कर दिया। देखिए आप अच्छा से देखो, मैंने बोर्ड से वो टेप से सील किया। ये अभी मेरा फाइनल हो गया। आगे पीछे दोनों तरफ आप दो के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब क्वेश्चन क्या बनाया मैंने, write the time in two ways. ये क्वेश्चन है write the time in two ways. आपको बार-बार क्लॉक्स बनाने की ज़रूरत नहीं, एक बार बना दो। अब आपको, अ, बच्चों को कैसे टेस्टिंग देंगे आप, आप इधर बना दिए, एक हैंड्स बनाया, एट ओ क्लाक की एक हैंड्स बना दिया, इधर थ्री ओ क्लाक की बना दिया आपने, ठीक है। अब आप बच्चों को बोलो कि टू, टू वेज में लिखो। कहाँ लिखना है बच्चों को, यहाँ पे जो लाइन मैंने ड्रॉ किया इधर लिखना है। जैसे एट ओ क्लॉक, और एक और तरीका कैसे लिखना है, ये this is the other way of writing. और थ्री ओ क्लॉक फिर बच्चे ने कर लिया ये टेस्ट, ठीक है, और इसको टिक लगा दो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, ड्रॉ हैंड्स। तो ये आपको यहाँ पे डैश दिया ना मैंने, इधर आपको टाइम लिखना है। ये आपने लिखना सिक्स ओ क्लॉक, फिर इधर आपने लिखा है नाइन ओ क्लॉक, ओके। ये टाइम दिया आपने, सिर्फ आपको ये ओ क्लॉक ये सब लिख के रखो, सिर्फ नंबर चेंज करना है। सिक्स ओ क्लॉक बच्चे को बोलो ड्रॉ करो हैंड्स, तो बच्चे ड्रॉ करेंगे। अगर ये गलत है, बच्चों ने बराबर ड्रॉ कर दिया तो आप बोल सकते हो कि ये आपने बराबर ड्रॉ कर दिया, ये गलत है तो ठीक करो उसको, या जो ठीक है अगर ठीक बनाए तो ठीक है। <clears throat> नाइन ओ क्लॉक है तो बच्चों ने नाइन ओ क्लॉक बना दिया, बना दिया ना, अब सब ठीक है, तो अब ठीक लगा दो। और आपको करना है साफ तो किसी कपड़ा ले लो, कपड़े से देखो एकदम से क्लियर हो गया, क्लीन, एकदम क्लीन हो गया ये, है ना। कोई ऐसे डस्ट डस्टर कपड़ा लेके साफ कर दो, बिल्कुल साफ हो गया। अब आपको कभी थोड़ी देर में और टेस्ट देना है तो और, और नंबर्स चेंज करके, अभी पहले आपने जो नंबर दिया एट ओ क्लॉक और थ्री ओ क्लॉक दिया ना, अभी सिक्स ओ क्लॉक और ट्वेल्व ओ क्लॉक दे दो। अब यहाँ पे भी नंबर चेंज कर देना। तो एक बार बना के रख देंगे आप तो फिर आप बहुत बार टेस्ट ले सकते हैं। इसमें सिर्फ नंबर, अगर मैंने तो सिर्फ टू टू चार क्लॉक्स बनाया, आप एक पूरा पेज में one two three four five six small small clocks बना दो, पीछे भी क्लॉक्स बना दो, आगे सिक्स क्लॉक्स पीछे सिक्स क्लॉक्स बना दो, तो फिर बहुत आराम से बच्चे टेस्ट करेंगे और कोई इश्यूज नहीं है। ठीक है, ये इजी है ना, तो ऐसे बना के रख दो। इसके लिए आपको कोई वो मतलब चीज़ें भी बहुत सारा नहीं चाहिए, क्योंकि एक तो ट्रांसपेरेंट शीट है वो भी मैंने बोल दिया, आप असाइनमेंट बुकलेट सारे पुराने हो गए लास्ट ईयर के, जो अभी आपको यूज़ नहीं है। क्लास वन की जो असाइनमेंट बुकलेट्स की शीट्स है, फोर, फोर असाइनमेंट, असाइनमेंट बुकलेट्स हैं, आपके पास चार ट्रांसपेरेंट शीट हो जाएंगे, वो चारों को निकाल दो, उसमें से कट कर दो या फाड़ दो, जैसे भी करके ऊपर उसको डिटैच कर दो उस शीट को, फिर चार ऐसे बना दो। सोच लेना कि आपको किसके ऊपर प्रैक्टिस ज़्यादा चाहिए, क्योंकि बार बार क्लॉक्स बनाना तो इम्पॉसिबल है, तो क्लॉक्स के ऊपर एक बना ही दो। और एक डेज ऑफ द वीक या मंथ्स ऑफ द ईयर, उसमें भी आप, अ, ऐसे टूल्स बना सकते हो। एक जगह डेज ऑफ द वीक और मंथ्स ऑफ द ईयर कर तो फिर बोलो कि लिख के दिखा दो मुझे। बार बार अपने कॉपी भी वेस्ट नहीं करना, इसमें लिखेंगे और रब कर देंगे, लिखेंगे रब कर देंगे। बस एक टू रुपीज़ की स्केच पेन चाहिए। ओके, इज़ दिस यूज़फुल? अगर आपको यूज़फुल ये लगे तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपने बनाया, अगर आपको यूज़फुल है तो मुझे ज़रूर बता दीजिए, then I will be very happy. Thank you parents.